लगभग 10 सालों से एक कॉमन ट्रेंड पूरे देश ने देखा है कि चुनाव से ठीक पहले ही विधायक दूसरी पार्टियों को छोड़ करके बीजेपी में आ जाते थे। यह मोदी युग के इतिहास में पहला चुनाव होगा जब विधायक बीजेपी को छोड़कर के किसी अन्य दल में जा रहे हैं। राजनीति में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है दोस्त परसेप्शन का क्रिएट करना, क्रिएशन उसका होना, यानी कि धारणा का बनना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट राजनीति में होता है। ठीक चुनावों से पहले स्वामी प्रसाद मौर्य जी का पाला बदलने से बीजेपी को कमजोर पड़ने का मैसेज स्वतः ऑटोमेटिकली उनके वोटर की तरफ चला जाएगा और ऐसे ही लगातार लोग बीजेपी से जाते रहे तो मैसेज पक्का बीजेपी वोटर पर जाएगा कि बीजेपी के लिए अब सब कुछ यूपी में खत्म हो चुका है।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
एक बात समझिए, स्वामी प्रसाद मौर्य के इस्तीफे से सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ उस कैंपेन को एक बल मिलता जरूर दिखाई दे रहा है जिसमें उत्तर प्रदेश में ऊंची जातियों की सरकार है, उनके खिलाफ। दूसरी तरफ आप अगर देखेंगे तो बीजेपी ओबीसी को अपने साथ लामबंद करने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसमें कितना सफल हो पाएगी देखने वाली बात है। लेकिन अगर आप फैक्ट्स की तरफ देखेंगे दोस्त, जो मौर्य साहब थे ना, मौर्य, शाक्य, सैनी और कुशवाहा बिरादरी में इन लोगों की एक मजबूत पैठ थी। तेरह जिलों में सीधा प्रभाव होता था, तकरीबन सौ विधानसभा सीटों पर जाति का प्रभाव माना जाता था। अब मौर्य जी ने भाजपा का साथ क्यों छोड़ा, इसके पीछे की वजह मैं आपको समझाता हूं। मौर्य जी ने बीजेपी के साथ इसलिए नहीं छोड़ा कि उन्हें टिकट नहीं मिलता, उनके बेटे को टिकट नहीं मिल रहा था, उन्हें मंत्री नहीं बनाया जाता, इस तरह से नहीं। उनके भाजपा छोड़ने की एक सबसे बड़ी वजह अगर आप देख सकते हैं वो ये कि वो गैर यादव ओबीसी समुदाय से आते हैं। उनका ग्रामीण इलाकों में वोट बैंक है जो पिछड़े और गरीबों का है, खेती किसानी करने वाले लोग हैं। लंबे समय से ग्रामीण क्षेत्रों में अगर आप देखेंगे तो भाजपा के खिलाफ लोगों में एक नाराजगी नजर आ रही है। मौर्य ने इस नाराजगी को भांप लिया है और उन्होंने भाजपा का साथ छोड़ करके सपा का साथ पकड़ लिया है। अब देखो, कुछ विश्लेषक कुछ ये भी कहते हैं कि मौर्य अपने साथ अपने बेटे और समर्थक विधायक के लिए टिकट चाहते थे और उनकी मांग पूरी नहीं हुई है, इसीलिए वो उस पार्टी छोड़ करके समाजवादी पार्टी के साथ आ गए हैं और उन्होंने अपना पाला बदल लिया है। अब स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी हैं एक संघमित्रा मौर्य, वह बदायूं लोकसभा सीट से बीजेपी की सांसद हैं और उन्होंने जातीय जनगणना की मांग का संसद में समर्थन किया था। संघमित्रा का ये रुख पार्टी के आधिकारिक रुख से बिल्कुल अलग था। अब उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि उनके पिताजी की अपनी एक विचारधारा है, वो चलेंगे कोई बात नहीं, लेकिन मैं बीजेपी में रहूंगी, मेरी विचारधारा थोड़ी सी अलग है। उन्होंने साफ यहां पर कर दिया है। अब सुनने में आया है कि कुछ बीजेपी के साथ भी लोग जुड़े हैं, कांग्रेस के जुड़े हैं। लेकिन यहां पर मैं आपको एक बात समझाता हूं। एक ट्विटर पर अगर आप देखेंगे, पूर्व आईएएस।
सूर्य प्रताप सिंह ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए यह वाला ट्वीट किया, बीजेपी दम तोड़ देगी ये तो पता था, पर घुटने टेक देगी चुनाव से एक महीना पहले इसका अंदाजा उनको बिल्कुल नहीं था। स्वामी प्रसाद मौर्य के आने के बाद अनुप्रिया पटेल का भी रास्ता खुल गया है। अगर समाजवादी पार्टी से उनकी वार्ता फिर से शुरू हो जाती है और मां बेटी साथ आई तो भाजपा दो अंकों में सिमट जाएगी। अब ये ट्वीट थे। अब इस ट्वीट को लेकर कई सारे यूजर्स ने अपने व्यूज रखे। जैसे इस व्यूअर को देखिए, इसने लिखा कि केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल के लिए अभी भी सपा के दरवाजे खुले हुए हैं। देखा जाए ट्विटर पर लोग किसी को भी नहीं छोड़ते हैं, ठीक है। अब अंजना ओम कश्यप का ही मैं आपको एग्जांपल दे देता हूं। एक स्टिंग ऑपरेशन था, जैसे अंजना ओम कश्यप ने स्वामी प्रसाद मौर्य के सपा में जाने के बाद जब गौरव भाटिया से उनका मत जानना चाहा तो गौरव भाटिया जी ने कहा कि समाचारों में न्यूज आई है कि किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया है केशव प्रसाद मौर्य जी, ये गलत बात है और मैं समझता हूं कि आपके पास भी ये खबर आई है जो कि पूर्ण रूप से गलत है। अब बात तो ये थी ना कि वो केशव प्रसाद मौर्य थे ही नहीं, है ना। अब उसकी बात पर न्यूज एंकर अंजना ओम कश्यप के बीच में ही टोकना पड़ा। अब अंजना ओम कश्यप भाजपा के प्रवक्ता से कहती हैं कि देखिए साहब, स्वामी प्रसाद मौर्य नाम मत भूलिए, आप तो उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री का नाम ले रहे हैं। आज तक के हल्ला बोल का इससे जुड़ा जो वीडियो है सोशल मीडिया पे काफी ज्यादा वायरल है, जिसे लेकर के अब सोशल मीडिया पे यूजर काफी ज्यादा तंच कसते हुए पीछे नहीं हट रहे हैं। ट्विटर पे कोई बचता नहीं है, चाहे आपकी जुबान क्यों ना फिसली हो। रूबी अरुण है, उन्होंने वीडियो पे चुटकी लेते हुए पता है क्या लिखा? उन्होंने लिखा कि देखिए केशव प्रसाद मौर्य को ही पार्टी से निकाल दिया है। तमन्ना नाम के यूजर ने भाजपा प्रवक्ता पर निशाना साधते हुए लिखा, लग नहीं रहा कि यह साहब सुप्रीम कोर्ट के इतने बड़े वकील होंगे, इनको यह तक नहीं पता कि इस्तीफा किसने दिया है। और रविंद्र भटनागर साहब का एक यूजर हैं, उन्होंने लिखा कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो चंद्रगुप्त मौर्य को भी ये निकलवा सकते हैं। दोस्तों अभी बहुत बड़ी खबर आई है कि स्वामी प्रसाद मौर्य की गिरफ्तारी का वारंट जारी कर दिया है। धार्मिक भावनाएं भड़काने पर कोर्ट का आदेश। 24 जनवरी को स्वामी प्रसाद मौर्य को पेश करने का आदेश है और सात साल से चल रहा धार्मिक भावना भड़काने का मुकदमा। अब देखिए, बसपा में रहते हुए मौर्य ने दिया था पूजा ना करने का बयान। अब यहाँ पर ना कई सारे लोग ट्विटर पे कह रहे हैं कि यति नरसिंहानंद जी महाराज हैं, वो अपने मुख से जो फूल वर्षा करते हैं तो उसको लेकर के भी थोड़ा सा सजग होने की आवश्यकता है। यहाँ पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि प्रसाद मौर्य की गिरफ्तारी का वारंट आप जारी कर सकते हैं, लेकिन यति नरसिंहानंद जी के खिलाफ आखिर ऐसा क्यों नहीं हो रहा? सोशल मीडिया इस सवाल के साथ पटा हुआ है। बाकी जागरूक जनता मुझे कमेंट सेक्शन में बताने जा रही है। तो ये सारे यूजर्स ने अपनी अपनी प्रतिक्रिया दी, लेकिन लगे हाथ आज तक का नाम आया है तो आज तक से जुड़ी एक बात आपको बता देता हूं कि आज तक ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया था पंजाब के कुछ पुलिस कर्मियों के ऊपर और बात साफ निकल के आई है और उसमें बताया जा रहा है कि पीएम की सुरक्षा में जानबूझ करके एक ढील दी गई थी, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने इसकी भी हवा निकाल दी। पीएम नरेंद्र मोदी की सुरक्षा के चूक के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस इंदु मल्होत्रा की अध्यक्षता में कमेटी बनाई है।
अब कमेटी देखेगी कि सुरक्षा में क्या चूक हुई है और भविष्य में ऐसा ना हो उसके लिए क्या उपाय हो सकते हैं, वो भी सुझाए जाएंगे। लेकिन लौटते हैं अपने पुराने टॉपिक की तरफ जिस पर हम बात कर रहे थे मौर्य साहब के जाने की। देखिए, कभी बसपा में स्वामी प्रसाद के जरिए इन्हीं लोगों को काफी ज्यादा आकर्षित करती थी, यही काम अब भाजपा कर रही थी। अब यही उम्मीद समाजवादी पार्टी यानी कि सपा करेगी। अब देखो, सुनने में आया है कि अखिलेश की पार्टी में अब बीजेपी के विधायक भडाना साहब भी अब शामिल हो सकते हैं, शाम तक हो जाएंगे जब तक मेरी वीडियो एडिट हो रही होगी उस दरमियान। अब ये अचानक से पाला बदलने का मौसम क्यों मतलब शुरू हो गया, इतनी तेजी से आखिर क्यों हो रहा है? इसकी सबसे बड़ी वजह दोस्त ये है कि नेता का पार्टी छोड़ने का या फिर पाला बदलने का सबसे सही समय ये माना जाता है, क्योंकि आचार संहिता लागू है और लागू होने के साथ ही ब्यूरोक्रेसी मुख्यमंत्री के हाथों से निकल करके चुनाव आयोग के हाथ पहुंच गई है। तो ये मौसम में ईडी और सीबीआई हनीमून पर चले जाते हैं, इसीलिए दल बदल आपका इस समय काफी तेजी से चल रहा है। और दल बदल को पब्लिक को कैसे देखना चाहिए मैं आपको बता देता हूं। वैसे भी एक बात बिल्कुल तय है कि चुनाव की घोषणा होते ही राजनेताओं के दल बदल की जो गहमा गहमी है वो तेजी से शुरू हो जाती है। चुनाव में जिस राजनीतिक दल का पलड़ा भारी होता दिखाई देता है उसमें घुसने की होड़ लग जाती है, कुछ अधिक ज्यादा देखी जाती है। अब पिछले आम चुनाव में यही बहुत ज्यादा देखने को मिला था। पिछले कई दशकों में अगर आप देखेंगे तो पिछले दशक में बहुत ज्यादा देखने को मिला था, जब भाजपा का पलड़ा भारी दिखाई दे रहा था तो कांग्रेस की नैया डूबती जान पड़ने लगी, तो कांग्रेस से पलायन कर नेताओं ने भाजपा का साथ पकड़ लिया, उनसे जुड़ने की होड़ दिखाई, उसमें जाके शामिल हो गए। उसके बाद के तमाम विधानसभा चुनावों में यही पाला बदल वाली स्थिति देखी गई है। देखो, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। बिहार में जैसे ही लगने लगा कि नीतीश कुमार सरकार की वापसी नहीं होगी और आरजेडी की स्थिति काफी ज्यादा मजबूत है, तो सत्ता दल के कई नेता टूट करके राजद में यानी कि आरजेडी में जा मिले। ऐसा ही भगदड़ हमें बंगाल के विधानसभा चुनाव में देखने को मिला। तब भाजपा की स्थिति मजबूत नजर आ रही थी, इसीलिए तृणमूल के कई नेताओं ने पार्टी छोड़ करके भाजपा का दामन थाम लिया था। हालांकि नतीजे कयासों के काफी ज्यादा विपरीत आए थे। वहीं स्थिति बिल्कुल सेम स्थिति आपको उत्तर प्रदेश में दिखाई दे रही है। कांग्रेस और भाजपा छोड़ करके समाजवादी पार्टी में शामिल होने वाले नेता जैसे उनकी कतार लगी हुई है। यह ठीक है कि हर राजनीतिक दल सत्ता में आने के लिए संघर्ष करता है और अपने अपने तरीके से चुनावी समीकरण साधने का पूरा प्रयास करता है, पूरी सोशल इंजीनियरिंग करता है। लेकिन इसमें भी अगर आप अच्छी बात की में अगर आप एक बुरी बात भी अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस तरह के दल बदल करने से जीतने वाली पार्टी से गठजोड़ करके फिर सत्ता में पहुंचने का जो प्रयास है आखिरकार मतदाता को ही छलता है। मतदाता किन्हीं मुद्दों के मद्देनजर मतदान का मानस अपने दिमाग में रखता है, बनाता है, स्थिति सोचता है कि यार यही करूंगा, मैं यही करूंगा, वो करके आता है, लेकिन ठगा महसूस करता है। जाहिर है वह रुझान किसी दल के प्रति होता है। ऐसे में उसने जिस दल को नकारने का मन बनाया होता है, अगर उसी दल का नेता जीतने वाली पार्टी में आकर के चुनाव जीत जाता है तो यह एक तरह से मतदाता के साथ सीधा धोखाधड़ी भी कही जा सकती है। फिर दूसरे दलों से आए नेता को भी तहरीज देकर के चुनाव जीतने का गणित हल करने वाली पार्टियां आखिरकार अपने सैकड़ों कर्मठ और प्रतिबद्ध नेताओं की मेहनत पर भी पानी फेर देती, जिन्होंने वर्षों उनका जनाधार बचाने के लिए संघर्ष किया होता है। इसे किसी भी रूप में लोकतांत्रिक तरीका नहीं कहा जा सकता है। ये बीजेपी, ये समाजवादी पार्टी, हर पार्टी में होता है, कांग्रेस में हर जगह होता है। अगर मैं कंक्लूजन की तरफ में चलूं तो स्थिति मौर्य साहब की जाने का बदल गई है। क्या उत्तर प्रदेश भाजपा में ओबीसी का सीएम चेहरा घोषित करने की योजना चल रही है या फिर कोशिश हो रही है? दोस्तों, अंदर खाने में सुनने में आया है कि भाजपा और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को लेकर के दो चर्चाएं बहुत ज्यादा प्रबल हैं। पहली ये कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जो समीकरण है ना, उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य, संगठन मंत्री सुनील बंसल और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से बहुत ज्यादा सही नहीं माना जाता है, सुविधाजनक नहीं है, आप ये भी कह सकते हैं। और वहीं दूसरी चर्चा अगर आप लोग देखेंगे, योगी आदित्यनाथ को छोड़कर के इन सभी नेताओं में एक बेहतर तालमेल है, जबकि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की प्रदेश भाजपा अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक अनिल कुमार से अच्छी निभती है। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में लोगों की राय बिल्कुल यह है कि राजनीतिक मामलों में वो बहुत ही आसानी से पत्ते नहीं खोलते हैं। यहां लोग शाह की पहल को ही मोदी की राय मान लेते हैं। उत्तर प्रदेश के प्रभारी राधा मोहन सिंह, वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा के बारे में यह राय बड़ी ही नीरस है। कुल मिलाकर के स्वामी प्रसाद मौर्य का चले जाना यानी कि विकेट गिरने के बाद योगी आदित्यनाथ पर राजनीतिक दबाव काफी बढ़ गया है, जबकि केशव प्रसाद मौर्य का इसके बाद कद थोड़ा सा उभर गया है। यह है राजनीति इसके बीच में। तो आपने हर एक घटना को देखा, कनेक्ट किया आपने। अब देखते हैं कि आने वाले वक्त में किसकी सरकार बनने जा रही है, लेकिन इस कदम के पीछे पॉलिटिकल माइलेज मैंने आपको बता दिया कि इसको क्या फायदा क्या नुकसान है। बस इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated. सत्यमेव जयते। नमस्कार।